नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टेरिटोरियल आर्मी यानी कि TA Army की भर्ती के बारे में। तो आप देख रहे हैं इस समय हम हैं official website पर आर्मी की। तो यहाँ पर दोस्तों आप सबसे पहले देख सकते हैं territorial army government of India. तो हम यहाँ पर दोस्तों TA Army की official website पर हैं। तो दोस्तों आपका जो पिछले एक साल का इंतजार था वो अभी ख़त्म हो चुका है। तो दोस्तों फाइनली टेरिटोरियल आर्मी में भर्ती का शेड्यूल आ चुका है। मैं यहाँ पर दोस्तों आपके लिए लाइव प्रूफ के साथ में दिखाऊंगा। टेरिटोरियल आर्मी की तरफ से जो नोटिस जारी किया गया है वो भी मैं आपको यहाँ पर दिखाऊंगा, मैंने डाउनलोड करके रखा हुआ है। तो दोस्तों ये जो भर्ती निकली है वो 3 सितंबर से 15 सितंबर के बीच में होनी है। और कौन-कौन से States के कैंडिडेट्स इसमें भर्ती देख पाएंगे, इसमें करीब 10 States ऐसे हैं जिनके लिए सेलेक्ट किया गया है प्रथम चरण के लिए 2020 में। तो 10 स्टेट की यहाँ पर दोस्तों भर्ती निकल चुकी है। मैं आपके लिए अभी लेके चलता हूँ उस ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर जिसको मैंने पहले से ही डाउनलोड करके रखा हुआ है। आप देख सकते हैं दोस्तों मैंने यहाँ पर इसको डाउनलोड करके रखा हुआ है। मैं आपके लिए यहाँ पूरी डिटेल अच्छे से बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगा कि ये दोस्तों जो भर्ती है वो 115 इन्फेंट्री बटालियन TA में है, क्योंकि यहीं से लेटर निकला है दोस्तों। 13 जुलाई 2020 का लेटर है ये। और यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं office of the joint director department of Sainik welfare and resettlement के लिए ये लेटर भेजा गया है। उसके बाद में दोस्तों अगर हम स्क्रॉल करके नीचे आएँ तो आप और भी यहाँ पर देख सकते हैं रिक्रूटमेंट 115 infantry battalion TA Mahar at fort Belgaum. तो दोस्तों ये जो भर्ती है वो बेलगांव karnataka में है। और ये भर्ती का जो शेड्यूल है दोस्तों वो 3 सितंबर 2020 से 15 सितंबर 2020 के बीच में तय किया गया है। तो 3 सितंबर से 15 सितंबर तक ये भर्ती चलेगी। कहाँ पर चलेगी? 115 infantry battalion TA Mahar fort Belgaum karnataka में। ठीक है, तो यहाँ पर ये भर्ती होने वाली है। तो दोस्तों यहाँ पर जो आपकी पोस्ट होंगी वो भी मैं आपको बता देना चाहता हूँ। यहाँ पर जो पोस्ट दी गई है आपकी वो ये पोस्ट की इतनी पोस्ट के लिए यहाँ पर भर्ती होनी है। तो सोल्जर जीडी, सोल्जर क्लर्क और वॉशरमैन, यहाँ पर दोस्तों 3 ट्रेड के लिए यहाँ पर भर्ती होने वाली है। सोल्जर जीडी के लिए 39 पोस्ट हैं, क्लर्क के लिए 2 पोस्ट हैं और वॉशरमैन के लिए 1 पोस्ट है। कुल मिला के दोस्तों यहाँ पर 42 पोस्ट के लिए भर्ती होने वाली है। ठीक है, उसके बाद में आपके लिए मैं दिखा देना चाहता हूँ दोस्तों यहाँ पे आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या होगी। तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपकी क्या होगी उसके लिए दोस्तों आप सबसे पहले देख सकते हैं ये जीडी के लिए है। आपके लिए जीडी में ओनली 10th पास होना अनिवार्य होगा दोस्तों। और आपके किसी भी सब्जेक्ट में 33% से कम नहीं होना चाहिए मार्क्स से। लेकिन दोस्तों आपकी जो ओवरऑल परसेंटेज होनी चाहिए वो 45 होनी चाहिए। वहीं दोस्तों क्लर्क के लिए आपको यहाँ पर थोड़ा रिलैक्सेशन दी जा रही है। वैसे क्लर्क के लिए दोस्तों सिक्सटी परसेंट लिया जाता है, लेकिन ये टेरिटोरियल आर्मी के क्लर्क हैं तो इनके लिए दोस्तों कुछ रिलैक्सेशन दी जाती है। तो यहाँ पर आपको टेन प्लस टू पास होना चाहिए फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ में, आपके किसी भी सब्जेक्ट में फोर्टी मार्क्स से कम नहीं होने चाहिए, ठीक है। उसके बाद में हम स्क्रॉल करके और नीचे अगर आ जाते हैं दोस्तों तो आप देखेंगे यहाँ पर ट्रेड्समैन के लिए दिया हुआ है। तो ट्रेड्समैन के लिए आपको सिंपल टेंथ पास होना अनिवार्य है, उसके बाद में आपको किसी की भी ज़रूरत नहीं है। तो सबसे बड़ी दोस्तों और इम्पोर्टेंट बात हम यहाँ पर कर लेते हैं कि हाइट, वेट, चेस्ट और एज। तो सबसे ज़्यादा यहाँ पर हाइट और एज मैटर करता है दोस्तों। तो वो मैं आपके लिए बता देना चाहता हूँ कि यहाँ पर जो हाइट है दोस्तों वो 160 सेंटीमीटर लिया जाएगा। मतलब किसी भी ट्रेड हो, चाहे जो जीडी, क्लर्क या फिर ट्रेड्समैन, आप किसी भी ट्रेड में भर्ती देख रहे हैं तो आपके लिए यहाँ पर जो हाइट होगी वो 160 सेंटीमीटर ही ली जाएगी। उसके बाद मैं आपको सबसे मेन पॉइंट में बता देना चाहता हूँ कवर करके, आपकी जो एज लिमिट होगी वो 18 साल से 42 साल के बीच में होगी। तो अगर आप दोस्तों 18 साल से 42 साल के बीच में हैं और आपकी जो एज है वो 1 जनवरी 2020 के लिए 18 से 42 के बीच में होनी चाहिए, क्योंकि दोस्तों ये भर्ती 2020 के शुरुआत में ही निकलनी थी, किसी कारणवश मतलब ये लॉकडाउन की वजह से नहीं निकल पाई। तो इसलिए दोस्तों इसकी जो एज की मतलब आपकी काउंटिंग होगी वो 18 से 42 साल आपकी 1 जनवरी 2020 के लिए पूरी होनी चाहिए। यहाँ पर दोस्तों वेट वही सेम है आपका 50 केजी और चेस्ट आपका 77 से बयासी सेंटीमीटर विद 5 सेंटीमीटर एक्सपेंशन के साथ में होगा। वीडियो छोड़कर कहीं मत जाइएगा दोस्तों, वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मैं आपके लिए इस भर्ती के बारे में ए टू जेड डिटेल बताने वाला हूँ। Physical, medical, written test, selection procedure पूरा का पूरा मैं आपके लिए इस भर्ती इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों अभी हम बात कर लेते हैं कि कौन-कौन से States के कैंडिडेट्स यहाँ पर भर्ती देख सकते हैं। जैसे कि मैंने बताया 10 से ज़्यादा States के कैंडिडेट्स यहाँ भर्ती देख सकते हैं। तो आपके सामने सबूत है दोस्तों, candidate must be domicile of Karnataka, Gujarat, Kerala, Tamil Nadu, Andhra Pradesh, Rajasthan, Maharashtra, Goa, the union territories of Dadra and Nagar Haveli, Daman and Diu, Lakshadweep and Pondicherry. तो अगर आप इन States और यूनियन टेरिटरीज से बिलोंग करते हैं तो आप इस भर्ती में शामिल हो सकते हैं 3 सितंबर से 15 सितंबर के बीच में जो भर्ती चलनी है। उसके बाद में दोस्तों हम अगर स्क्रॉल करके और नीचे आए तो यहाँ पर एलिजिबिलिटी के बारे में दिया गया है। तो एलिजिबिलिटी के लिए मैं आपको एक बार फुल डिटेल में बता देना चाहता हूँ, ठीक है। Priority volunteer wing permitted for appearing for recruitment following will be established, ठीक है। तो आपकी जो मेन मेन पॉइंट मैं बताऊंगा, नहीं तो ये वीडियो क्या है दोस्तों बहुत लंबी हो जाएगी। तो यहाँ पर आपकी जो एज लिमिट मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, 18 से 42 साल के बीच में होनी चाहिए, ठीक है।
ये काफ़ी एलिजिबिलिटीज़ हैं। मैं इस नोटिस के लिए दोस्तों इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। मैं यहाँ पर आपको अभी लेके चलता हूँ फिजिकल फिटनेस टेस्ट पे, ठीक है। तो आपके लिए दोस्तों फिजिकल के बारे में बहुत सारे मेरे पास में कमेंट्स आते रहते हैं कि सर जो TA की फिजिकल होती है वो किस तरह से होता है, ठीक है। तो मैं आपके लिए बता देना चाहता हूँ दोस्तों कि ये जो भर्ती है 3 सितंबर 2020, physical fitness test will be conducted on 3 September 2020। Only selected candidates will be called for for documentation, medical and interview with effect from 4 September 2020। The following physical test will be conducted on 3 September 2020 from 500 hours to 1300 hours, ठीक है। तो मतलब आपकी जो भर्ती है दोस्तों वो 3 सितंबर 2020 से होनी है 15 सितंबर 2020 के बीच में। लेकिन आपका जो फिजिकल टेस्ट होगा दोस्तों वो ओनली 3 सितंबर के लिए ही होगा, ठीक है। तो 3 सितंबर के लिए आपके जो कौन-कौन से टेस्ट होंगे वो आपके टेस्ट हैं दोस्तों ये। तो सबसे पहले आप जब 3 सितंबर को बेंगलोर karnataka सॉरी karnataka में बेलगांव में पहुंचेंगे तो दोस्तों आपको 1.6 किलोमीटर की रनिंग होगी जो कि आपके लिए 5 मिनट 40 सेकंड में कवर करनी होगी। आपके दोस्तों बीम लगवाए जाएंगे 10, लेकिन अगर आप 6 बीम भी लगा देते हैं तो आप हो जाएंगे इसमें पास। उसके बाद में आपको 9 फीट डिच होगा, 9 फीट डिच और जिग जैग बैलेंस आपको ओनली क्वालिफाई करना होता है, should be able to qualify, ठीक है। तो आपके लिए 1.6 किलोमीटर की जो रनिंग होगी 5 मिनट 40 सेकंड में आपको करनी है। इसके बाद में आपको एक भी सेकंड का टाइम नहीं मिलेगा, क्योंकि दोस्तों टेरिटोरियल आर्मी में एज लिमिट बहुत होती है, हाइट भी कम होती है, इसलिए यहाँ पर जो है वो भर्ती बहुत ज़्यादा कैंडिडेट्स जो है वो बहुत ज़्यादा मात्रा में आते हैं, ठीक है। उसके बाद मैं आपको एक मेन बात और बता देना चाहता हूँ कि आपका दोस्तों अगर आप सेलेक्ट होते हैं, ठीक है, अगर आप इस भर्ती में सेलेक्ट हो जाते हैं तो दोस्तों यहाँ पर क्या होगा कि आपके लिए जो रेजिमेंट होगा, क्योंकि TA Army में ऐसा होता है जो रेजिमेंट भर्ती कंडक्ट करता है, जैसे कि मैं मैंने आपको वीडियो की शुरुआत में ही बताया था कि यहाँ पे 115 इन्फेंट्री TA बटालियन महार भर्ती करा रही है, तो आपकी जो रेजिमेंट होगी वो TA ही होगी, मतलब आपके लिए ट्रेनिंग के लिए TA में ही जाना होगा। तो यहाँ पर आप बी में पढ़ भी सकते हैं दोस्तों, recruits training. Once the candidate is enrolled the he will be trained as recruit for the period of 1 month from the date of enrollment and 9 month of young soldier training in the Mahar Regiment Training Center, Madhya Pradesh, MP. Thereafter, he will be dismembered till fresh vacancies for allotment are released. ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों आपको जो महार रेजिमेंट है MP में, सागर में, वहाँ पर आपकी ट्रेनिंग होगी। तो ये थी दोस्तों भर्ती की डिटेल जो कि मैं आपको पूरा बता चुका हूँ, यहाँ पर फिजिकल से लेकर मेडिकल तक, और उसके बाद में आपकी भर्ती कब होगी, ये पूरा दोस्तों लेटर मैंने बहुत ही मुश्किल से अरेंज किया हुआ है। यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरी स्टैम्प वगैरह भी लगी हुई है, मतलब यहाँ पर कोई भी ऐसा काम नहीं है दोस्तों कि यहाँ पर ये फेक न्यूज़ हो। ये 3 सितंबर से 15 सितंबर 2020 के बीच में फोर्ट बेलगांव karnataka में आपकी भर्ती होनी है। पदों के लिए मैं एक बार फिर बता देता हूँ, सोल्जर जीडी के लिए उनतालीस पद हैं, क्लर्क के लिए दो पद हैं और वॉशरमैन के लिए एक पद है। अब मैं आपके लिए एक बहुत बड़ा फैक्ट बताने वाला हूँ कि इसमें इतने कम पद क्यों हैं, क्योंकि दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर ये भर्ती जो है एक सौ पंद्रह इन्फेंट्री बटालियन टीए के लिए ही है। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा दोस्तों कि इसमें केवल एक ही बटालियन में, मतलब जितने बंदों की कमी होती है केवल उन्हीं के लिए भर्ती किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर सोल्जर जीडी की जो एक सौ पंद्रह टीए बटालियन है इसमें थर्टी नाइन ही वैकेंसीज होंगी, इसलिए थर्टी नाइन निकाली गई है, क्लर्क की दो और वॉशरमैन की एक। तो टोटल फोर्टी टू पदों पर दोस्तों यहाँ पर भर्ती होनी है। तो आपके लिए मैं इस भर्ती से रिगार्डिंग पूरी डिटेल, डिटेल बता चुका हूँ। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर करें।